Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे साधारण ब्याज के प्रश्नों की, और सभी प्रश्न डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हैं और वही हैं जो परीक्षा में आते हैं। ठीक है, तो ध्यान से पूरा वीडियो देखिए, एक एक स्टेप अच्छे से समझाऊंगा और परीक्षा में इनमें से 100% क्वेश्चन फंसने की गारंटी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पैंतालीस सौ रुपए की धनराशि 15% प्रति वर्ष की दर से 26 मार्च 2018 से 7 जून 2018 तक का साधारण ब्याज है। ठीक है, चलिए कब से कब तक का बोला गया इस पे ध्यान दीजिए। 26 मार्च से लेके 2018 से 7 जून 2018 तक, 26 मार्च से 7 जून तक का। अब देखिएगा मार्च लिखना है, मार्च से पूछा गया ना, मार्च, मार्च के बाद महीना आएगा अप्रैल, ठीक है, अप्रैल के बाद मई आएगा और मई के बाद जून आएगा। इतना कंफर्म हुआ। दूसरी बात यह कंफर्म करिए, उसने बोला है 26 मार्च से, है ना, तो आप क्या करोगे, जैसे कोई भी व्यक्ति 26 तारीख से आपको उधार ले रहा है पैसे, जैसे आपने किसी से 26 तारीख को पैसे उधार लिए, तो आपका जो ब्याज है वो 27 से शुरू होगा कि नहीं होगा? 26 को आपने पैसे लिए तो 27 से शुरू होगा। तो देखिए मार्च का जो महीना होता है वो 31 दिन का होता है, उसमें से 26 माइनस कर दो, क्योंकि 26 दिन का तो कोई ब्याज नहीं लगेगा, नहीं लगेगा ना 26 दिन का तो कोई ब्याज। तो बचे कितने दिन है मार्च के महीने में? 5। टोटल महीना 31 दिन का होता है, 26 दिन उसमें से माइनस कर दो, बचेंगे 5 दिन, तो 5 दिन का ब्याज लगेगा मार्च के महीने में। प्लस अप्रैल का महीना पूरा लगेगा 30 दिन का, मई का महीना पूरा लगेगा 31 दिन का। कहां तक पूछा? 7 जून तक, तो आपको 7 जून तक ब्याज देना है। अब जोड़ लो सभी को, कितने दिन हो गए? 30 और 31 हो गए 61, 61 में 7 जोड़ दो 68, 68 में 5 जोड़ दो 73, 73 डेज हो जाएंगे, है ना, 73 डेज हो जाएंगे, यानी कि 73 दिन का ब्याज बताना है। तो साधारण ब्याज का जो फॉर्मूला होता है, Simple Interest बराबर पी आर टी बटे सौ, इसमें पुट कर दीजिए और आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए साधारण ब्याज हमको निकालना है। प्रिंसिपल हमारा कितना भैया? पैंतालीस सौ रुपए, और रेट है हमारा 15% का, और टाइम है 73 दिन का। एक बात हमेशा याद रखना कि दिन को वर्ष में कन्वर्ट करने के लिए 365 से डिवाइड देते हैं दिन को। अगर महीने दिए जाएं, जैसे 7 महीने का निकालें हम, 6 महीने का ब्याज निकालें, तो 12 से डिवाइड करते हैं महीने में, और दिन में 365 से।
पूरे का बट्टा फॉर्मूले में सौ दिया गया, सौ ले लो, कटाइए भाई। देखिए दो जीरो से सीधे सीधे दो जीरो कट जाएंगे ना, कट गए। तिहत्तर से तीन सौ पैंसठ पूरा पूरा पांच बार में कट जाएगा, पांच से पंद्रह आपका तीन बार में कट जाएगा और पैंतालीस का मल्टीप्लाई तीन से होगा, पैंतालीस का मल्टीप्लाई तीन से हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा एक सौ पैंतीस। तो साधारण ब्याज क्या हो गया आपका एक सौ पैंतीस रुपए। ये बिल्कुल सही जवाब है। देखिए किस ऑप्शन में है, एक सौ पैंतीस सी ऑप्शन में दिया गया, बिल्कुल सही जवाब। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, रवि ने एक बैंक से आठ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से ऋण लिया। पांच वर्ष के बाद उसे इस अवधि के लिए ब्याज के रूप में चौसठ सौ रुपए का भुगतान करना पड़ा। रवि द्वारा उधार लिया गया मूलधन ज्ञात करो। भैया पांच वर्ष में आठ परसेंट की दर से चौसठ सौ रुपए उसने वापस किए हैं, ब्याज के रूप में चौसठ सौ रुपए, सॉरी ब्याज आपको चौसठ सौ रुपए में दिया है। जो ब्याज उसने दिया है ना पांच वर्ष का आठ परसेंट की दर से चौसठ सौ रुपए ब्याज दिया है। तो साधारण ब्याज का जो फॉर्मूला होता है उसे लिखिए पी आर टी बटे सौ। देखिए ब्याज के रूप में चौसठ सौ रुपए का भुगतान किया है, मतलब ब्याज चौसठ सौ रुपये है। साधारण ब्याज कितनी है भैया चौसठ सौ रुपए। प्रिंसिपल हमें पता नहीं है, प्रिंसिपल हमको निकालना है। रेट दिया गया है आठ परसेंट का और टाइम दिया गया है पांच वर्ष का, ठीक है, और पूरे का बटा क्या है ये सौ है। चलिए इसको पहले क्रॉस मल्टीप्लाई ऐसे कर लीजिए, कर लेंगे ना आप, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, चाहे तो कटा लीजिए। सबसे पहले मैं यहां पे देखिए कटा लेता हूं, कटा के आसान हो जाएगा, ठीक है, कटा के आसान हो जाएगा। देखिए आठ से कटा लेता हूं, आठ अट्ठे चौसठ और दो जीरो आठ सौ बार में ये कट गया, ठीक है, आठ सौ बार में कट गया। अब पांच से कटा देता हूं, पांच से पांच एकम पांच, तीन बचेगा तीस, पांच छक्के तीस और एक ही जीरो, एक सौ साठ बार में कट गया। अब सौ का मल्टीप्लाई कर दो एक सौ साठ से, तो सोलह एकम सोलह, एक जीरो ये और दो जीरो ये, तो मिलकर के तीन जीरो हो गए, ठीक है। प्रिंसिपल कितना निकल के आ गया सोलह हजार रुपए। देखिए किस ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में। मैं ऐसे भी मल्टीप्लाई करता तब भी मुझे इन संख्याओं से काटना होता, लेकिन मैंने पहले ही काट के जब मल्टीप्लाई कर लिया तो प्रिंसिपल मेरा सोलह हजार आ गया। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, साधारण ब्याज की कितने प्रतिशत वार्षिक दर पर एक धनराशि पांच वर्ष में मूल धनराशि के आठ बट्टे पांच के बराबर हो जाती है? साधारण ब्याज की कितने प्रतिशत दर पर, हमें दर पता है क्या? नहीं पता किस दर पे, ठीक है, और हमें मूलधन भी नहीं पता। जब प्रश्न में मूलधन नहीं पता हो तो आप मूलधन को हमेशा सौ मान लीजिए।
ठीक है, सौ मान लिया। अब बोला है मूल धनराशि के आठ बट्टे पांच के बराबर है, आठ बट्टे पांच, मूलधन का आठ बट्टे पांच, तो का का मतलब मल्टीप्लाई, मूलधन का कितना आठ बट्टे पांच। अब इसको सरल कीजिए तो पांच से सौ कट जाएगा बीस बार में, बीस कमल पे आठ से कर दो तो ये हो जाएगा एक सौ साठ। अब देखिए कोई धनराशि मेरी कितनी थी, सौ रुपये, सौ रुपये ही तो मानी थी मैं, और हो कितनी गई, एक सौ साठ हो गई। तो सौ थी और एक सौ साठ हो गई तो कितना रुपये ब्याज का बढ़ गया, कितना बढ़ गया भाई, साठ रुपये ब्याज का बढ़ गया। कितने समय में बढ़ रहा है ये, पांच वर्ष में बढ़ रहा है, पांच वर्ष में बढ़ रहा है। ये पांच वर्ष हो गए, ये साठ रुपये आपका ब्याज का लग गया, ये प्रिंसिपल हो गया। अब साधारण ब्याज वाले फॉर्मूले में आराम से पुट कर दीजिए, पी आर टी बटे सौ। साधारण ब्याज कितना है, साठ रुपये ब्याज का है, साठ रुपये ब्याज लिखो। प्रिंसिपल आपने सौ माना है, सौ लिखो। रेट आपको निकालना है, टाइम पांच वर्ष का है, बटे में सौ। सौ से सौ कट जाएगा और पांच से कट जाएगा, कितनी बार में, पांच एकम पांच, एक बचेगा दस, पांच दूने का दस, बारह बार में। तो रेट कितना है, बारह परसेंट का, बारह परसेंट का आपका रेट हो जाएगा। देखिए किस ऑप्शन में दिया गया, बारह डी ऑप्शन, ये बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, साधारण ब्याज दर पर निवेशित एक धनराशि तीन वर्षों में बढ़कर पंद्रह सौ बारह और साढ़े चार वर्ष में बढ़कर सोलह सौ अड़सठ रुपये हो जाती है। इस अवधि में लागू ब्याज दर ज्ञात करें। देखिएगा तीन वर्ष में, तीन वर्ष में राशि कितनी हो गई, पंद्रह सौ बारह रुपया, और साढ़े चार वर्ष में कितनी होगी, साढ़े चार वर्ष में बढ़कर के सोलह सौ अड़सठ रुपया। तो हमारा देखो समय कितना बढ़ गया, डेढ़ वर्ष का वन पॉइंट फाइव, और डेढ़ वर्ष में राशि कितनी बढ़ गई, पंद्रह सौ बारह से सोलह सौ अड़सठ हो गई, एक सौ छप्पन रुपए बढ़ गई। ये कितने समय में बढ़ी एक सौ छप्पन, डेढ़ साल में, डेढ़ साल में तो बढ़ी है, ठीक है, डेढ़ साल में, डेढ़ साल में बढ़ गई हमारी एक सौ छप्पन रुपया। अब डेढ़ साल में एक सौ छप्पन बढ़ी है ना, तो हमारी देखो छह महीने की होगी बावन रुपया, फिर छह महीने की बावन रुपया, और फिर छह महीने की बावन रुपया, तभी तो डेढ़ साल में एक सौ छप्पन होंगे ये। तो एक साल का ब्याज कितना है, छह महीने छह महीने लगा करके बारह महीने हो गए, यानी कि बारह महीने का जो ब्याज है, एक साल का जो ब्याज है वो एक सौ चार रुपया है, है ना। और देखिए हमारी राशि तीन वर्ष में हुई थी पंद्रह सौ बारह, तो इसमें तीन वर्ष का ब्याज शामिल है, यानी कि तीन वर्ष में पंद्रह सौ ब्याज बारह हुई है, इसमें तीन वर्ष का ब्याज शामिल है। एक वर्ष का ब्याज हमारा एक सौ चार है, तो तीन वर्ष का कितना हो जाएगा, तीन से मल्टीप्लाई कर दो, ये हो जाएगा तीन सौ बारह। तीन वर्ष का ब्याज तीन सौ बारह, तो इसमें से हम क्या करेंगे, पंद्रह सौ बारह में से तीन सौ बारह को हम माइनस कर देंगे, जो ब्याज है ना उसे माइनस कर देंगे तो हमें मूलधन पता लग जाएगा। दो में से दो जाएगा जीरो, एक में से एक जाएगा जीरो, पंद्रह में से तीन जाएगा बारह, यानी कि मूलधन बारह सौ है। मूलधन क्या है, बारह सौ। अब साधारण ब्याज का जो फॉर्मूला है उसमें रख दीजिए, आंसर आ गया। साधारण ब्याज Simple Interest बराबर पी आर टी बटे सौ, यही तो फॉर्मूला है। चलिए साधारण ब्याज कितना है, तीन सौ बारह रुपया है, तीन सौ बारह लिख दो यहाँ पे। प्रिंसिपल कितना है, प्रिंसिपल बारह सौ निकल के आया है, बारह सौ रख दो। रेट निकालना है, टाइम कितना है भाई, टाइम हमारे पास दिया गया तीन वर्ष का, तीन वर्ष का टाइम है, क्योंकि हमारी राशि तीन वर्ष में तो हुई थी इतनी, तीन वर्ष का हमारे पास टाइम है। पूरे का बटा सौ कर दो भैया सवाल को हल। दो जीरो से यहां सीधे सीधे मैं दो जीरो कटा लेता हूं, तीन से इसको कटाऊंगा, तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, नहीं ना जाने का जीरो, तीन चौके बारह, एक सौ चार बार में ये कटेगा। और फिर बारह से इसमें हम डिवाइड देंगे, बारह से इसमें डिवाइड देंगे तो कितनी बार जाएगा, बारह से देंगे इसमें डिवाइड, पहले दो से ही कटा लेता हूं मैं, ठीक है, चार से कटा लेता हूं, चार त्रिक का बारह, चार से इसको कटाऊंगा, चार दूने का आठ, दो बचेगा चौबीस, चार छह चौबीस, छब्बीस हो गया ना। अब तीन से छब्बीस को कटाएंगे भाई, छब्बीस को हम कटाएंगे तीन से, तो छब्बीस बट्टे तीन, इधर क्या बचेगा आर, तो आर हमारा कितना आ गया छब्बीस बट्टे तीन, छब्बीस बट्टे तीन पहले ही ऑप्शन में दिया गया है, पूरा पूरा नहीं दिया गया कट के, ठीक है, फ्रैक्शन में दिया गया, तो छब्बीस बट्टे तीन परसेंट बिल्कुल सही जवाब है। सभी को समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला प्रश्न है, नौ सौ रुपए की धनराशि एक निश्चित ब्याज की दर पर चार वर्ष में बढ़ करके ग्यारह सौ चौंतीस रुपये हो जाती है। यदि ब्याज की दर में तीन परसेंट की वृद्धि की जाती है तो नौ सौ की धनराशि चार वर्ष में कितनी हो जाएगी? यह अच्छा सवाल है। यहां भी नौ सौ रुपये था और यहां पे भी नौ सौ ही रुपये दिया गया, तो सबसे अच्छा बेनिफिट आपको यही है कि आपको बार बार अलग से सॉल्व नहीं करना क्योंकि धनराशि वही है। ठीक है, कितनी धनराशि थी हमारी भैया, नौ सौ रुपये थी। अब नौ सौ रुपये से बढ़कर के ये कितनी होगी, ग्यारह सौ चौंतीस रुपया हो गई है ना, ग्यारह सौ चौंतीस रुपया हो गई। कितने समय में, चार वर्ष में, चार वर्ष में हो गई। अब देखिए नौ सौ से नौ सौ चौंतीस हो गई तो कितने रुपया बढ़ गया, दो सौ चौंतीस रुपया आपका ब्याज का बढ़ गया, ब्याज का बढ़ गया ना। आप इसी तरीके से हल करोगे। अब यहां पे मैं आपको बताता हूं, हमारी नौ सौ रुपए की धनराशि चार वर्ष में ग्यारह सौ चौंतीस रुपये हो गई, ठीक है, इतना तो क्लियर है। अब बोला है तीन परसेंट की वृद्धि कर दी जाती है तो नौ सौ की धनराशि चार वर्ष में कितनी हो जाएगी, ध्यान रखना। ये मेरे पास कितना था, ग्यारह सौ चौंतीस रुपया था, इतनी ही तो हो गई थी। अब हम देखिए तीन परसेंट की वृद्धि कर देंगे, तीन परसेंट की वृद्धि। अब हम जब तीन परसेंट की वृद्धि कर देंगे, एक साल में तीन परसेंट की वृद्धि होगी तो चार साल में कितनी हो जाएगी, बारह परसेंट। एक साल का तीन परसेंट बढ़ेगा तो चार साल का बारह परसेंट बढ़ जाएगा ना, तीन चौके बारह, बारह परसेंट बढ़ जाएगा। इस मूलधन पे हमें निकालना है बारह परसेंट। मूलधन हमारा कितना है, नौ सौ। नौ सौ का हम क्या करेंगे, बारह परसेंट निकाल देते हैं। परसेंट का मतलब बटे में सौ, दो जीरो से दो जीरो कट गए, बारह निम्मा एक सौ आठ, कितना हो गया भैया, एक सौ आठ। तो इस एक सौ आठ को और इसमें आप जोड़ दीजिए, पहले राशि इतनी हो गई थी तीन वर्ष में, अब जब तीन परसेंट की वृद्धि हो जाती है तो चार साल में इतना रुपया और बढ़ जाता है, एक सौ आठ। तो इसमें आप क्या करोगे, जोड़ दो, आठ चार बारह का दो, कैरी का वन, तीन और कैरी का वन चार, एक और एक दो और एक, यानी कि बारह सौ बयालीस हो जाएगा, बारह सौ बयालीस। बी ऑप्शन है बिल्कुल सही जवाब। क्लियर हो गया ना सभी को? अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, बारह सौ रुपए की राशि पर तीन वर्ष में दो स्रोतों से प्राप्त साधारण ब्याजों का अंतर दस दशमलव अस्सी रुपए है, उनकी ब्याज दरों का अंतर ज्ञात करो। चलिए ब्याज दर का अंतर हमें ज्ञात करना है। मूलधन हमारा बारह सौ, रेट पता नहीं है, आर वन रेट वन पता नहीं है, टाइम है तीन वर्ष का, बटे में सौ, ये साधारण ब्याज का ही तो फॉर्मूला है, ठीक है। मूलधन हमारा बारह सौ है, Are to पता नहीं है, रेट टू पता नहीं है, इंटू समय तीन वर्ष का है, बटे में सौ, और इनका जो अंतर है, इनकी जो ब्याजों का अंतर है वो कितना है, दस दशमलव आठ के बराबर है, ठीक है। इस बात वाले जीरो को लगाइए चाहे मत लगाइए, ठीक है। इनका जो अंतर है, दोनों ब्याजों का जो अंतर है वो इतना है, ठीक है। अब इसको हल कर लीजिए, सीधे सीधे दो जीरो से दो जीरो इधर कट जाएंगे और दो जीरो से दो जीरो इधर कट जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। बारह त्रिक का छत्तीस, बारह त्रिक का छत्तीस, दोनों तरफ कॉमन हो गया छत्तीस, तो छत्तीस को आप कॉमन ले लीजिए बाहर, अंदर क्या बचेगा, R one minus R two, यही तो बचेगा, और बराबर कितना हो गया, दस दशमलव आठ के हो जाएगा। क्लियर है ना, यही तो हो जाएगा। अब इसमें आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। छत्तीस से कटता है क्या, छत्तीस से एक सौ आठ कटता है क्या? अगर मैं दशमलव को थोड़ी देर के लिए भूल जाऊं तो ये एक सौ आठ हो जाएगा। तो क्या छत्तीस से एक सौ आठ कटता है? तीस से कटाऊंगा, तीस त्रिक का नब्बे, छह त्रिक का अठारह कट गया। छत्तीस से एक सौ आठ तीन बार में कटता है और ये दशमलव लग जाएगा एक, तो दशमलव तीन, ये आपके सवाल का सही जवाब है। R one minus R two कितना, उनकी ब्याजों का अंतर कितना है, दशमलव तीन परसेंट, दशमलव तीन परसेंट। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। अब जो भी बच्चे वीडियो को देख रहे हैं भाई, एक लाइक हमारी इस मेहनत के लिए कर दीजिए और शेयर कर दीजिए उन सभी बच्चों तक जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिनका पेपर होने वाला है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।